तो गुड मॉनिंग बच्चों हम कर रहे थे exercise 3.7 जिसमें अपने 9 तक क्वेशन कर लिए हैं आज हम कर रहे हैं क्वेशन नमर 10 और 11 क्वेशन कर लेते हैं इसके साथ में आपका थर्ड चैप्र कंप्लीट हो जाएगा और नेक्स में चौथा चैप्र शुरू कर देंगे तो द और चार का लेसन निकालना और गोल रहा है तीन का एक गुणस तो तीन का एक गुणस यह है तीन के पाड़े में आ रहा है तो इनका लेसन निकालना है तो नो और दो दूनी चार दो का नो ऐसे कैसे दो एक का दो तीन का बाग नो में गया तीन बार एक ऐसे और तीन का ती बारा और बारा पंजो शाट यह हो गया इसका लैसे ठीक है सेकंड पॉश्चन देखो इसमें बोल रहा है बारा और पंद्रह तो बारा और पंद्रह का निकाल दू देखो यह भी तीन का गुणाश है इसके अंदर स्वरे बारा और पांच बारा और पांच तीन के पाड़े में बारा आ रहा है तो यह हो गया तीन चोक बारा और पांच दो चीकी बारा और पांच दो कब आप छे में गया तीन बार पांच ऐसे अब तीन कब आप तीन में गया एक बार पांच में नहीं जा रहा ऐसी कैसे उतार दू पांच कब आप आपने इक बार गया अब सारा चला गया तो आप अपने बुड़ा गिंदेंak 2 5 दो दुनी 4 चार को तीमरा कि द्वारा बारा को सव प्ना और 1 5 जो 12 साथ इसका लेасर हो गया जाट नेक्स बर्शन को रहा है छे और पाँच छे पाँच दो कम आग दिया दो तिया छे पाँच तीन एकम तीन 5 5 एका 5 जाला गुन न्थन कर दो दो गुना तीन गुना 5 तो दो तिया छे और छे पंजो 30 यह इसका आगे लेस है 30 अगला है पंद्रा और चार दी है पंदरा और चार इसका लेसन निकाल दो तो दो का भाग दिया है पंदरा में नी गया चार में चला गया दो बार अब इसका भाग जा रहा है पंदरा में नी लेकिन दूप में जा रहा है एक बार अब 3 का बार पंद्रा में जा रहा है, 3 पंजो 15 फिर से जा रहा है 5 एक पंच तो इसका लेस्ट निकला 2 गुणा 2 गुणा 3 गुणा 5 तो पहले 2 दो निच 4, 4 ती 12, 12 पंजो 17 लेस्ट निकला, अब यह बोल रहा है इस व्यूशन में कि प्राप्त लेस्ट में एक सामान ने ग क्या है, यह साथ, यह साथ, यह 30, यह साथ, सब तीन से भी भाजित होते हैं, यानि यह सब तीन के गुणाज है, तो क्या लिखेंगे, सबी लैसे, सबी, सबी लैसे, तीन के गुणाज है, आपने देखा ना, कि तीन से भी भाजितोरे, साथ, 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 ठीक है, अब आगला देखो, सबी लैसे, क्या हो गए, तीन के गुणाज हो गए, पहला गुणाज है, तीन के गुणाज हो गए है, पहला गुणाज है, दूसरे कोशित पूछ रहा है, क्योंकि 36 में भी थीन का भाज जाता है, शाठ में भी थीन का भाज जाता है, अब आगला में इसी में बोल रहा है कि क्या लैस है क्साथ के स्थिति में दौनों संख्याओं का गुणंफल है, तो देखें गुणंफल देखो, नो चोग 36 आ रहा है बारचोग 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 48 और 15 और चार तो दोनों संख्याओं का गुणन फल जो आपको दो संख्याओं दे रहें के गुणन फल आ इन दौनों का गुणन फ। यहनि दौनों गुनन फल आ रहा है तो एक रिजल्ट क्या मदका खिला कि लेसे डोनों संख्याओं का आओ कि गुणन फल है क्या है दोनों संख्याओं का गुणनफल है, दो रिजल्ट पते चल गए, तीसा गुणरा क्या हम निश्कष निकाल सकते हैं, कि दोनों संख्याओं का लेसर हमेशा तीन का एक गुणनचो सकतार नहीं, यह ज़रूरी नहीं है, दोनों संख्याओं का लेसर हमेशा तीन का गुणनच नहीं हो सकता, यह आपको कुछ एक्जामपल है, जिनमें हो रहा है, लेकिन जरूरी नहीं है, कि हमेशा यह गुणनच समान हो, नेक्स्ट है, क्वेश्चन नमबर 11, निम्टी की संख्याओं का लेसर ग्यात करो और एक संख्या, दूसरी संख्या का गुणनखन है या नहीं, तो सबसे पहले तो आपको ए दे रखा है, 5 और 20 का गुणनखन कर दू, 2 से 5 ऐसे, 2 धायी का 20, 2 से 5 ऐसे ही, 2 पंजु दस, और 5 से पांच एकम 5, तो फिर पांच एकम 5, पांच उक्छो, गुणने कितना हो गया है, इसका लेसे है, दो गुणना 5, दो दूओनिसर चार और 4 पंजो 20 डी देखो छे और 18 छे और 18 ठीक है दो से मेर दो तिया चे अना हुआ है तीन गुणा तीन, दो तिया छे और चंबार चेती, अठारा, सी, सी है बारा और अड़तालेस, बारा और अड़तालेस, दो का दिया, दो ची की बारा, दो दिन चार, दो चोगार, दो तिया छे, दो एकम दो, दो दुरी चार, दो से तीन, और दो तिया छे, और तीन एकम तीन तो गुणा कर दो इनका दो गुणा, दो गुणा, दो गुणा, दो गुणा, दो गुणा, तीन दो दो नी चार, चार दो नी आठ, आठ दो नी सोला, सोल दो ना बत्ती सोला थी अर तालेस या अग्या इसका लेसन अगला है नो और पैतालेस नो और पैतालेस तौह Azka तो अभी आगया तीन गुराइं गुरा पांक तीन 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 भान पांच सück थैन्हा नो पंज पर थास अब इ société ज्वह रहे है कि विधा वे में आप देख रहे हैं आप office देखे कारेऊ इसकी आदि तो आपने क्या रिजल्ट देखा कि बड़ी संक्या ही लेसे प्राप्त हो रही है यह ध्याल रखेगा कि कंपलसरी नहीं है कि बड़ी संक्या ही लेसे प्राप्त हो ठीक है कभी कभी हो सकता है कि इस में आपको नीचे Thank you.